करनुह ли औरласт ऑफ ट्रेजिस एंटि कोलींस्टिरेज क्या होती हैं वह होती हैं इन डायरिक्क्ली स्थिंग प्राशिंपथेटो मा too इनका व्डूल अकसिं क्या होता है यह को लिनस्टिरेज जो की तरीज होता है उसकोون कर देती हैं क्योंकि यह enzyme क्या है Acetyl Choline जोंकि हमवारा Neuro transfer है उसको degrade कर देता है तो यह जो ट्रॉक्स होती है Anti Co अधिल कोलीनियस्टरैज से फिर ईन्जाइन को लोग बेविक तो आयो देखते हैं किस तरीके से इसका मीकैनिजम होता है कोलीन इस्टरेज जो कि 엔जाइम है उसपें 2 साइट्स होती है एक था सिकियर और इस्टरावटिक साइड ऑफिर इन दोनों ही साइट्स पे Acetylcholine जोके हमारा Neurotransmitter है वो bind हो जाता है जैसे ही Acetylcholine bind हो जाता है इन दोरो साइट्स पे तो यह Acetylated Enzyme undergoes rapid hydrolysis यानि कि जैसे ही हमारा substrate हमारे Enzyme पे bind हो जाता है अब यह Enzyme इसका hydrolysis कर देता है तो यह Acetylated Enzyme undergoes rapid hydrolysis ठीक है यह normally होता है बट हम क्या कर रहे हैं अब हम पेशेंट को दे रहे हैं Anticholinesterase drugs तो Anticholinesterase drugs क्या करती है Anticholinesterase drugs जिसमें कि हमारे पास हैं दो तरग Irreversible और Irreversible यह अलग-अलग mechanism द्वारा इस Enzyme की inside पे bind हो जाती है जिसके कारण competition होता है Acetylcholin के बीच में और इन Anticholinesterase drugs के बीच में तो यह drugs जब इस साइट पे bind हो जाती है तो Acetylcholin बाइंड नहीं हो पाता है जिसके कारण Acetylcholin बीच्रेड नहीं हो पाता है और जो Acetylcholin है वो receptors पे ही चिपका रहता है और उसकी action जो है वो प्रोलॉंग हो जाती है तो सबसे पहले हम समझते हैं दो तरखी होती है reversible और irreversible तो यह reversible जो Anticholinesterase है यह बोथ True और Pseudo-Polinesterase दो तरखी Collinesterase होते हैं True और Pseudo उन दोनों को ही inhibit करती है और कैसे reversible ही inhibit करती है reversible Anticholinesterase में हमारे पास आती कार्बामेड जिसमें है नियोस्टिग्मिन, रिवस्टिग्मिन, पारिडोस्टिग्मिन, फाइस्टिग्मिन और अदर ड्रॉस्टिग्मिन जिसमें डोन प्राजल, गैलन टामाइन, टैकराइन और अलकोहॉल वाली इड्रोफोनीम ठीक है तो इसमें जो कार्बामेड्स है इसका मोड ऑफ एक्शन यह रहता है कि यह जो है न यह इस एंजाइम की दोनो, आयानिक और इस्टराइटिक दोनो साइड्स पर बाइन हो जाती है कर्बा मेड्स और फिर क्या होता ही जो कर्बामोडेड्स है इसका hydrolysis काफी slow हो जाता है जिसके कारण acetylcholine की action प्रोलोंग रहती है वैसे ही organophosphates जो है वो covalently bind करती है पर anionic side पे नहीं easteratic side पे ठीक है तो organophosphates bind covalently to the easteratic side of enzyme only to inhibit the enzyme irreversible तो हमने देखा irreversible में हमारे पास organophosphates तो इसलिए organophosphates irreversible inhibition करती है और irreversible inhibition इसलिए होता है क्योंकि जब यह organophosphates इसकी easteratic side पे covalently bind हो जाती है तो उस enzyme फॉस्फोराइलेटेड एंजाइम का hydrolysis बहुत slow हो जाता है ओके सो गाइज हमारी फर्स्ट रग है फाइजोस्टिग्मीन फाइजोस्टिग्मीन का दूसरा नाम है एसरीन ठीक है तो फाइजोस्टिग्मीन जो है derived from the plant फाइजोस्टिग्मा वीनोसम यह tertiary amine है और इसकी जो प्रॉपर्टी है वो यह है कि पैनेट्रेशन थूदा टिशुज्ट तो फॉट पैनेट्रेशन होने के कारण इस टॉपिकली इसेक्टिव इट क्रोस ब्लड ब्लड ब्रेंट बैरियर उसका मतलब यह सेंट्रल नावर सिस्टम पर भी आट कर सकती है इसका मतलब इसके साइड एफेक्स भी काफी ज्याद करती है जिसकी मिकानिजम हमने पहले देखी थी मियोसिस से और ड्रेनेज ऑफ अक्वेस्ट यूमर करवाती है तो उसके कारण इंट्राओक्यूलर प्रेशर डिक्रीज होता है इसलिए ग्लोपुमा में यूस कर सकते है बट इस रहली उसका साइड एफेक्ट है कि इसका मस्करीनिक एजन्ट है अगर अत्रोपीन की पॉजनिंग हो जाती है तो मस्करीनिक रिसेप्टर्स ब्लॉक हो जाते है तो उस कंडिशन को कॉंपिटिटिवली रिवर्स करने में फाइसोसिग्मीन इस वेरी हेल्फुल अग्ड अग्स्लो आईवी दिया जाता इसका क्यूं यह पढ़ रखी है माइस तेन या ग्रेवीज में दी जाती है तो इस सिंथेटिक अंटी कोलीन इस्टरेज एजन्ट में ली आक्स नुरो मस्कूलर जंग्शन ब्लाडर जी आईटी सीवीयस आई इसके डाइरेक्ट और इंडारेक्ट दोनों आक्शन है इंडारेक्ट अश इस्टरेज एंजायम को ब्लॉक कर वेगी तो आइसिडाल कोलीन की एक्शन प्रोलॉंग हो जाएगी डायरेक्ट अक्शन क्या है डायरेक्ट ली इस्टिमूलेर्स टी आनेम रिसेप्टर्स तो हमने पढ़ा था मस्किरिनिक और निकोटिनिक दो तरह की रिसेप्टर्स होत इसकी में बात यह है कि डिस्टेश नॉट ब्लप ब्लॉट ब्लायरों ऑद इस्टिमूलेट वेस्टिम्ट इसजों कर शकते है क्योंकि साइड इशक्ट काली मिनिमम हो जाते हैं इसके ओर ऐड्मिस्टरेशं भी किया सकता है इंट्रावीणस और इंट्रावीन और इंट्र पाइलिडोस्टिगमीन ओके गाइस सो पाइलिडोस्टिगमीन इस प्रिफर्ड वर नियोस्टिगमीन दप्रीटमेंट ओफ माइस्थेन ग्रेविज वाइस तो बिकॉज़ इस लॉंगर दूरेशन ऑफचिन और इस बेटर तॉलरेटेट बाय पेशन्स लास्ट हमाई जो ड् एक्षन भी है उसका और शॉट डूरेशन भी है यानि कि अच्छन फास्ट होता है पर थोड़ी सी देर के लिए रहता है एट तू 10 मिनिट्स यूज इन दी डियाग्नोसिस ऑफ माइस्थेनिया ग्रेविज ये इसका बहुत इंपॉर्टन्ट यूज है हिड्रोफोनियम का कुछ भी भूल जाए है पर ये पॉइंट याद रखें हिड्रोफोनियम के बारे में कि ये इस यूज इन दाइग्नोसिस ऑफ माइस्थेनिया ग्रेविज इस अल्सो इस तो डिफरेंशियेट माइस्थेनिया क्रैसिस फ्रॉम कोलिनर्जी क्रैसिस अंड इस यूज इन कु क्या आते हैं वो देख लेते हैं तो इंक्रीज सलाइवेशन, इंक्रीज स्वेटिंग, नौज्या, वॉमिटिंग, एब्डॉमिनल क्रैम्स, ट्रेमर्स, हाइपोटेंशन, डायरिया, ब्राइडिकार्डिया, ठीक है अब हम नेक्स बात करते हैं कि जो आंटी कोलिन इस्ट इस्टिग्मीन, फाइजोस्टिग्मीन, उनके जो थेराप्यूटिक यूजिस हैं यार नंबर वन फॉर आई, तो ग्लॉकोमा में हल्प करते हैं, रिवर्सल ऑफ पुपिलरी डाइलेशन आफ्टर, डाइलेटेशन आफ्टर, रिफ्रैक्शन टेस्टिंग में हल्प करते ह है, तो मियोस्स करने वाली मैतर्टिक, जो ड्रॉट्टिक्स होती है, तो मै्तर्टिक के साथ, इनको मॐईटर्णेटिवली यूजिस किया जाता है, तू ब्रेक दी अग्हेसिंस बिट्वीन दी लेंज सेकेंड हम बात करते हैं मैस्थेन ग्रेवी मैं नीयो श्रीमीन इस यूज थेन पोस्ट अप्रेटिब यूरिनरी डितेंशन आंड अड आलिटिक ईलियस इसमें नीयो श्रीमीन इस देन कुरार पोईसनिंग और रिवर्सल ओफ नॉन डीपोलराइजिंग नियूरो मस्कुलर ब्रॉकिड बलाडोना पोईसनिंग यानि एट्रोपीन पोईसनिंग अवे तोकिग अब वी तक देखा रिवर्सिबल अंटी कोलीन इस्टरेज जो होते हैं उनके थेराप्यूटिक अक् क्या है तो इर्रिवर्सिबल में सिफ एक ऐसा है हमारे पास एको थायो फेट वह भी रेरली यूज किया जाता है इन रिस्टेंट केसी ऑफ ग्लॉकुमा अदर देन दाट नो इर्रिवर्सिबल अंटी कोलीन इस्टरेज इस यूज इन ट्रीटमेंट जनरली और ओपी कंपा तो ओपी पोईनिंग के सिम्टम्स क्या होंगे वही जो हमने एड्वर्सिफेक्ट ऑफ एंटी कोलीन इस्टरेज में देखे ओवर स्टिमूलेशन ऑफ मस्करिनिक और निकोटीनिक रिसेप्टर के कारण जो भी प्रोड्यूस हो रहे हैं वो इसके सिम्टम्स होंगे तो सब सबसे पहले स्वेटिंग, सलिवेशन, नियोसिस, इन्वलुंटरी, यूरिनेशन, दिफीकेशन, फिल नॉज्या, वोमिटिंग, अब्डोमिनल क्राम्स, ट्रेमर्स, हाइपोटेंशन, डियर्या, ब्राडिकाडिया ये सब जो हमने देखे अद्वर्सिफेक्ट ऑफ एंट डेफिनेटली भी डिक्रीस्ट, ट्रीटमेंट ये अगहर हम बात करें, तो ट्रीटमेंट क्या है कि सबसे जाल तो कंडामिनेटेट क्लोथ को रिमूव कर दिया जाही है, फिर गैस्ट्रिक लावेज, डायज़िपाम दी जाती है तू कंट्रोल कंवर्शन, एंदेन वी जो ट्रीटमेंट्स हमने देखी न, ABCD, Airway, Breathing, Circulation वह वाली, एंद आर्टिफिशल रेस्पिरेशन देना चाहिए, फ्रिक्वार, हम बात करते हैं, अब स्पेसिफिक मेजर्स जो ओपी पोईसनिंग में लेने चाहिए, तो स्पेसिफिकली जो चीज करनी चाहिए, उसमें अब यह है कि एट्रोपीन सबसे पहले अड्मिनिस्टर किया जाता है, 2MG IV stat, repeated after 5-10 minutes, that to be doubling the dose if required, and एट्रोपीन should be continuous for 7-10 days after poisoning, and यह तो हमने एट्रोपीन के बार में पड़ा कि it is a specific measure, but एट्रोपीन की लिमिटेशन है, कि it is not useful in the reversible reversal of neuromuscular paralysis, तो neuromuscular paralysis को treat करने के लिए हमें cholinergic reactivators देने पड़ते हैं, जैसे कि paralid oxyne और obid oxyne, तो oxyne basically करते क्या है, यह हमारा acetylcholine esterase enzyme का एक डाग्राम समझते हैं, तो anionic site है और esteretic site है, तो normally OP poisoning में हो क्या रहा है, OP compound जो है वो esteretic site पे आके bind कर रहा है, covalently सिफ इसी side पर, anionic side पर ने, और phosphorylation करा रहा है, जिसके कारण इस enzyme का hydrolysis अब difficult हो चुका है, तो carbamates क्या करते हैं, sorry, carbamates नी, oxyne क्या करते हैं, वो आते हैं, anionic side पर bind होते हैं, और जो OP compound already esteretic site पर bind हो के phosphorylation करवा चुका है, उस phosphorylation को वापस से dephosphorylate करते हैं, तो यह लोग कर क्या, यह जो है oxyne हमारे यह कर क्या रहे है, यह reactivation of enzymes कर रहे हैं,